तो आज हमारा जो sutrasthan का अंतिम अध्याय है 46 नंबर चैप्टर अन्न पान विधि अध्याय, ये हम शुरू कर रहे हैं। आप यहीं लिख लीजिए, अन्न द्रव्य वर्ग बताए हैं तेरह। अन्न पान विधि जहाँ पे लिखा है तो अन्न जो द्रव्य वर्ग है वो तेरह बताए हैं। द्रव द्रव्य वर्ग जो है हमारे sushrut हैं उन्होंने दस बताए थे, ठीक है। और अब ये अन्न द्रव्य वर्ग हमारे कितने बताए हैं, तेरह बताए हैं। पेज नंबर 241 पे अन्न पान विधि अध्याय हम स्टार्ट कर रहे हैं sushrut सूत्र का। तो यहीं पे लिख लीजिए आप, अन्न द्रव्य वर्ग हैं तेरह। आचार्य sushrut बोलते हैं अन्न द्रव्य के वर्ग हैं तेरह। उन्होंने द्रव द्रव्य वर्ग जहां पे लिक्विड्स के बारे में बात की थी तो वो हमारे 45 नंबर जो चैप्टर है वहां पे बताए थे द्रव द्रव्य वर्ग तेरह, और अन्न द्रव्य वर्ग यहाँ पे आप बता रहे हैं थर्टीन, वहां पे दस बताए थे द्रव द्रव्य वर्ग। तो जो ये हमारा तीन नंबर श्लोक है इसकी फर्स्ट लाइन में देखिए, मिड से थोड़ा आगे, प्राणी नाम पुनः मूलो आहारो बल वर्ण ओजसाश चाहिए, इसको हाईलाइट कर लीजिए। प्राणियों का मूल किसको बोला गया है, आहार को, क्योंकि उनके बल वर्ण ओज इन सबको प्रदान करने वाला होता है प्राणियों में आहार। नेक्स्ट हमारे आते हैं इसमें सबसे पहले चार नंबर श्लोक में देखिए शाली धान्य के बारे में बताया गया है। तो शाली धान्य में पहला है लोहित शाली। शाली धान्य में सबसे श्रेष्ठ है लोहित शाली, तो वो बताया है। फिर आगे जो है वो इनके नाम है, ये आपको सारे तो देखिए याद होंगे नहीं किसी भी तरीके से, या अब कर लेंगे आप तो फिर बाद तक याद नहीं रहेंगे, इसलिए हम जो ये नाम है ये याद नहीं करते। आप छह नंबर जो श्लोक है उसमें देखिए, तेषाम लोहितकम श्रेष्ठ हो, सभी जो शाली जो चावल ऊपर बताए हैं शाली वर्ग में, उनमें से लाल शाली जो है, रोहित लोहित शाली जो सबसे पहला बताया, ये सबसे अच्छा यानी सबसे श्रेष्ठ है। दोषघ्न शुक्र मूत्र, शुक्र और मूत्र को बढ़ाने वाला होता है, ठीक है। हाईलाइट हमने अभी कुछ नहीं किया। नेक्स्ट आठ नंबर जो श्लोक है उसकी हिंदी में देखिए, षष्टिक भेद। षष्टिक के भेद बोले गए, षष्टिक, कंगुक, मुकुंद, पीतक और प्रमोदक। प्रमोदक को हाईलाइट कर लीजिए, ककुंग और मुकुंदक जो है इनको हाईलाइट कर लीजिए। बीएचयू में एक बार क्वेश्चन आया था इस तरीके से कि प्रमोदक है जो या मुकुंदक, ये किसके भेद हैं, तो षष्टिक के भेद हैं। आजकल जो एग्जाम होता है AIAPGET का, उसमें इस तरीके से क्वेश्चन नहीं पूछे जाते। मतलब पहले तो टफ क्वेश्चन ज्यादातर ऐसे पूछे जाते थे, अब ऐसा नहीं पूछा जाता, लेकिन फिर भी पहले आया हुआ है तो एक बार हमने इस चीज को देखा। बारह नंबर श्लोक पे आप आइए, व्रीहि धान्य के भेद में है।
कृष्ण व्रीहि को हाईलाइट कर लीजिए और फिर फोर्थ नंबर पे है नंदी मुख को हाईलाइट कर लीजिए आप। कृष्ण व्रीहि और नंदी मुख, ये हमारे व्रीहि धान्यों में आचार्य जो sushrut हैं वो बताते हैं। फिर चौबीस चौदह नंबर जो श्लोक है उसकी हिंदी की सेकंड लाइन में देखिए, व्रीहि धान्यों में कृष्ण व्रीहि को श्रेष्ठ बोला है। अब हमने व्रीहि के में कृष्ण व्रीहि को क्यों हाईलाइट कराया, क्योंकि ये सबसे श्रेष्ठ होती है, और नंदी मुख को क्यों कराया वो हम आगे आपको बताएंगे। 21 नंबर जो श्लोक है इस पेज पे बॉटम में देखिए, कौर दूषक को हाईलाइट कर लीजिए। कौर दूषक, श्यामक, शांतनु है, फिर आगे फिर औद्दालक है, प्रियंगु, माधुलिका, नांदी मुखी को हाईलाइट कर लीजिए। आपसे पूछे नांदी मुख, चाहो तो आप पेज के टॉप पर आप यहाँ पे लिख सकते हैं नांदी मुख, न और आ। नांदी मुख अगर पूछे तो कुधान्य में आता है, और अगर नंदी मुख पूछे तो हमारा व्रीहि धान्य के भेद है। ठीक है, नांदी मुख पूछा जाए तो कुधान्य है और नंदी मुख पूछा जाए तो व्रीहि के भेद है हमारे। नांदी मुख से आगे गवेधुक है, ये भी हमारे क्या आते हैं, कुधान्य में आते हैं। फिर नेक्स्ट आ जाइए 29 नंबर श्लोक में, आगे मुदग आदि वर्ग के बारे में बोला है, जो यानी दालों की बात की जाएगी। तो 29 नंबर श्लोक की जो फर्स्ट लाइन में देखिए, मुदगा दृष्टि प्रसादना को हाईलाइट कर लीजिए। जो मुदग की दाल है उसको क्या बोला है, दृष्टि प्रसादन करने वाली होती है। और प्रधाना हरिस तत्र वन्या मुदगा समा स्मृता, यानी सभी जो मूंग की है, मतलब सबसे श्रेष्ठ तो मुदग की दाल को बोला गया है ना। फिर आते हैं हमारे 30 नंबर श्लोक में बोला है मसूरा बद वर्चस्व, मसूर की दाल जो होती है वो मल को बांधने वाली होती है, कॉन्स्टिपेशन करने वाली होती है। आचार्य जो, जो वो हमारे चरक है उन्होंने मसूर को बोला है संग्राही, वहां उन्होंने चरक वर्ड बोलेंगे संग्राही इसके लिए, और आचार्य sushrut ने क्या बोला है, बद वर्चस्व बोला है। 30 नंबर श्लोक का जो लास्ट वर्ड है कलाया प्रचुर अनिला, यानी जो कलाय है मटर है वो वात कारक होते हैं। ठीक है, कलाय को वात कारक इन्होंने बोला है आचार्य जो sushrut हैं। तो 30 नंबर श्लोक में मसूर क्या है, बदवर्च, और कलाय को प्रचुर अनिला। और अगर हम बात करें कि आचार्य चरक की, उन्होंने बोलो, बोला है मसूर संग्राही और कलायो वातल, यानी वात को बढ़ाने वाला। 32 नंबर जो श्लोक है इसमें देखिए आप फर्स्ट लाइन में लास्ट में चणका पुंसत्व नाशना को हाईलाइट कर लीजिए। चणक को क्या बोला है, जो चणक होता है उसको पुंसत्व नाशक बोला है, यानी जो पुंसत्व शक्ति है उसको नष्ट करने वाला होता है। फिर इसी पेज पे सबसे लास्ट नंबर जो श्लोक है माश यानी उड़द की दाल के लिए बोला है, वृष्य वर्ड है देखिए इस श्लोक में, स्निग्धो उष्ण वृष्य बोला है। फिर नेक्स्ट लाइन में अगले पेज पे संतर्पण स्तन्य करो विशेषाद बलप्रद है और शुक्र कफापहव।
नेक्स्ट हमारा आता है चालीस नंबर, आप जो है वो श्लोक देखिए। चालीस नंबर श्लोक में क्या बोला है, तिलेशु सर्वेशु असित प्रधानो, सभी प्रकार के तिलों में असित यानी जो काले तिल होते हैं वो प्रधान है। मध्य सीतो, श्वेत जो तिल है वो मध्यम, और हीना इतरास तथ्य अन्य यानी रंग बिरंगे जो होते हैं अन्य वर्ण के वो निकृष्ट बोले हैं। तो ये हाईलाइट कर लीजिए आप चालीस नंबर श्लोक की सेकंड लाइन में कि जो तिल ते, तिल हैं सभी प्रकार के तिलों में जो काले होते हैं असित वर्ण के वो सबसे श्रेष्ठ, सित यानी व्हाइट कलर के हैं वो मध्यम, और जो अलग अलग रंगों के हैं वो हीन बताए गए हैं। फिर इकतालीस नंबर श्लोक में आप देखिए यव के बारे में बताया है, यव कषायो मधुरो हिमश्च कटु विपाके कफ पित्तहारी, और इसके जस्ट नीचे देखिए प्रबद मूत्रो बहुवात वर्चा, वात और वर्च को बढ़ाने वाला होता है, ये जौ के बारे में कहा गया है। देखिए ये जो चैप्टर है आपको लगेगा कि हम क्या या किस तरीके से ऐसे पढ़ रहे हैं, ये जो चैप्टर है आता है इसमें से, ऐसी बात नहीं है, लेकिन कुछ चीजें हैं जो पढ़नी पड़ेंगी, ऐसे थोड़ा आपको लगेगा कि मतलब समझ में आ रहा है या नहीं। आप जब इसको अभी हमने पढ़ा दिया, जब आप इसको खुद से रीड करेंगे तब आपको अच्छे से हो जाएगा। बार-बार इस चैप्टर को आपको रीड करना है।